नमस्ते आज हमारे सामने जो गेस्टोंने किसी इंट्रोडक्शन की जरूत नहीं है उन्हें ना सिर्फ आप और हम जानते हैं बलकि सारी दुनिया उनसे परिच्चे थे नमस्ते नमस्ते सर हर बार चुनाओं में आने वाले मुख्यमंतरी हमारी समस्याओं को हल करेंगे ये सोच के जनता अपना वोट डालती है लेकिन हर बार उसे निराशा होती उसके साथ धोका होता है आपके राज में ऐसे ही हो रहा है क्यों सर लगता है तुम अपने स्टूडियों से बाहर ही निकलते हो आज महाराश्ट्र के हर घर में कलर टीवी और हर गाउं में डिश एंटना है कोने कोने में स्टीडी और आईस्टी के बूत लगे हुए हैं इंटरनेट है हर आदमी के पास अपनी अपनी गारी है आज हर आदमी पाउं में जूता पहनता है हाथ में घरी लगाता है एसल वर्ड जाता है मैकडोनल्ड में खाना खाता है लोगों का स्टेंडर्ड ओफ लिविंग इतना उचा हो गया है और मैं दावे से कह सकता हूं कि पिछले 15 सालों में एक भी आदमी भुक मरी से नहीं मरा कोई किसान मैकडोनल्ड का बगर तो क्या दोवक की रोटी नहीं खा पाता कोई मजदूर कार्म नहीं गूंता बलकि कड़ी धूप में पत्थ्रों पर अपनी एडिया रगड़ता है अमीर और अमीर होता जारा और गरीब सड़क पर आ गया है दुनिया का सबसे बड़ा स्लम ह हमारे शेयर में सर लोग आज भी ट्रेनों और बसों में जानवरों की तरह धक्के खाते हैं राशन की दुकानों पर घंटो लाइन में खड़े रहते हैं बच्चे अभी भी सिग्लल पर भीक मांगते हैं उंगली उठाने वाले उंगली उठाते ही रहेंगे तुम्हें अब सिर्फ 35.8% लोग गरीबी की रिखा के नीचे हैं पंजाब में 11.7% उसके नीचे हैं और आज भी आगाओं में एक आम आदमी के अवरेज इंकम सिर्फ तीन रुपया प्रती देना है मिस्टर शिवाजी राओ पहले अपने आंकड़े साफ करो और फिर बात करो सर ये वर्ल्ड इकनामिक फॉर्म रिपोर्ट या एमेफ रिपोर्ट ये यूमन राइट्स कमेशन, हैमिनिस्टी इंटरनेशनल और ये वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक अब कहना है सर चो कर्ज उन्होंने आपकी सरकार को दिया था वो पब्लिक तक पहुचा ही नहीं उसे आपके मिनिस्टर्स खा गए इसलिए उन्होंने अपना अगला इंस्टॉल्मेंट कैंसल कर दिया तुम्हें पता नहीं है बेटे वर्ल्ड बैंक ने ऐसी शर्ते रखी थी कि सारी स्टेट गिर भी हो जाती क्या शर्ते थी सर ज़रा खुल के बताएंगे वो तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है मैं जन्ता को बता दूँगा जन्ता आपको देख रही है सुन रही है यहां बताईए वर्ल्ड बैंक ने इंस्टॉल्मेंट कैंसल क्यों की वो ऐसे नहीं बता सकता पूरा पुलिंदा है अजार पनों का अनेक्सचर ए बी सी जी कर करते थे अभी आपकी तंख्वा कितनी है क्या सेलरी तंख्वा सब काट कर को यह 18,000 रुपए होगी यानि एक साल में 2,16,000 यानि आज तक कि आपकी कमाई 20-25 लाग रुपे से जादा नहीं हो सकती फिर भी आपके बस 500 क्रोड रुपे की प्रॉपटी है वो कहां से आई सर अरे पाप रे यह तो दोती खोल रहा है सब भगवास है तुम्हें जानना है मेरी प्रॉपटी के बारे में तो जो कोट में केस करो वहां कर बताऊंगा के मेरे पास क्या है केस वैसी कोट में 14,00,00 केसें जो 15 साल से चल रहे हैं अर्शद में तक केस अभी तक चल रहा है वो अम ब्लास वाले बाईज़त बरी हो गए एक औरत का रेप केस जब उसका नंबर आया तो उसे मरेवे 5 साल हो चुके थे और आप कहते हैं केस करो यह याद है सर हाँ देखा है कई यह आपका इलेक्शन मैनेफेस्ट हो है हाँ याद आया मैने ही तो चपवाया था हम जाती और अपराद रही समाज की स्टापना करें समाज में कानून और विवस्ता लाएंगे और ते फिर से सडकों पर खुले आम चल सकेंगी घर घर में बिजली पानी राशन होगा पूरी शिक्षा मिलेगी महंगाई जाएगी खुशाली आएगी वो खुशाली आएगी बजाए जाएगी चप गया था मैंने उसे ठीक करवाया था मुझे याद है ये सब हुआ है? क्यों? नहीं हुआ है आप कहते हैं कि कानून और विवस्ता लाएंगे लेकिन उस कानून की धजिया उड़ाने वाले ही आप हैं जाती बात को बड़ावा देने वाले भी आप ऐसी बातें करके तुम मुझे भड़काना चाहते हो क्या? मैं आपको भड़काना नहीं चाहता मैं सिर्फ चाहता हूँ कि लोगों को बता चले कि सच्चा ही क्या है ये देखिए